हिंद प्यारे साथियों, आज है 13 March और आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे हम लोग 13 March के इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आप सभी लोगों को study 24 with Vivek YouTube channel पे डेली करंट अफेयर की क्लास मिल रही होगी। लास्ट वन या टू डे से नहीं मिल रही है, कुछ टेक्निकल इशू था इसलिए। तो अब आपको डेली क्लास मिलेगी। आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आप सभी को हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज के वीडियो में दोस्तों 13 March के जितने भी इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं वो सब मैं कवर कराऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर दोस्तों वन देखेंगे कि संतोष ट्रॉफी के छिहत्तरवें संस्करण का खिताब किस टीम ने जीता दोस्तों? तो कर्नाटक की टीम ने जीता है संतोष ट्रॉफी के छिहत्तरवें संस्करण का खिताब, जो कि ऑप्शन नंबर बी प्यारे साथियों यहाँ पे राइट आंसर है। क्लियर है दोस्तों? तो कर्नाटक ने चौवन साल का इंतज़ार ख़त्म करते हुए संतोष ट्रॉफी राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जीत ली है। आपको ये भी पता होना चाहिए जो संतोष ट्रॉफी होती है किस लिए दी जाती है, किस खेल से रिलेटेड है, तो फुटबॉल से यह रिलेटेड है। किस खेल से? तो फुटबॉल से रिलेटेड है। किसे जीता है? कर्नाटक टीम ने चौवन साल के बाद जीता है। सऊदी अरब की राजधानी रियाद के किंग फहद इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले गए फाइनल में कर्नाटक ने मेघालय को तीन दो से हराया, यानी कि कर्नाटक विजयी रहा और किसको हराया? मेघालय को तीन दो से। प्ले ऑफ मैच में सर्विसेज ने पंजाब की टीम को हराकर प्रतियोगिता में तीसरा स्थान हासिल किया है। तो कुल मिलाकर के कि जो संतोष ट्रॉफी है, फर्स्ट स्थान कर्नाटक की टीम ने, सेकेंड स्थान दोस्तों किसने पाया है? तो मेघालय की टीम ने, एंड थर्ड स्थान जो पाया है तो पंजाब की टीम ने पाया है। किस लिए, किस खेल के संबंधित है संतोष ट्रॉफी? तो फुटबॉल से संबंधित है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, इंडियन नेवी ने ब्रह्मोस मिसाइल की सफल टेस्टिंग की। ब्रह्मोस मिसाइल विकास कार्यक्रम भारत और किस देश का एक संयुक्त उपक्रम दोस्तों है? तो भारत और रूस का, जो कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है साथियों। इंडियन नेवी ने स्वदेशी सीकर और बूस्टर के साथ ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का अरब सागर में परीक्षण किया। यह टेस्टिंग कोलकाता कैटेगरी के निर्देशित मिसाइल विध्वंस युद्धपोत से किया गया दोस्तों। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, आरबीआई ने हाल ही में किस कंपनी पर 3.06 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है दोस्तों? तो आरबीआई ने अमेजन पे, जो कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। क्या है? अमेजन पे, अमेजन की एक सहायक कंपनी है अमेजन पे, तो इसी पर आरबीआई ने 3.06 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आरबीआई ने अमेजन पे इंडिया प्राइवेट लिमिटेड पर 3.06 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया। प्रीपेड से जुड़े कुछ दिशा निर्देशकों का पालन न करने के कारण आरबीआई ने यह जुर्माना अमेजन पे पर लगाया है। अमेजन पे के स्वामित्व वाली एक ऑनलाइन पेमेंट कंपनी है, यानी कि जो अमेजॉन पे है उसी के स्वामित्व वाली एक ऑनलाइन पेमेंट कंपनी है, आपको पता होगा। अमेजॉन के फाउंडर की बात की जाए तो बेस जोसेफ हैं इसके फाउंडर। नेक्स्ट है question number four, repeat question दोस्तों हैं। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, शेष भारत यानी रेस्ट ऑफ इंडिया की टीम ने किसको हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप जीत लिया दोस्तों? तो किस टीम को हराकर शेष भारत यानी रेस्ट ऑफ इंडिया की टीम ने प्रतिष्ठित ईरानी कप जीता है? तो मध्य प्रदेश को, एक ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है दोस्तों, मध्य प्रदेश को हरा करके जीता है। तो शेष भारत रेस्ट ऑफ इंडिया की टीम ने मध्य प्रदेश को हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप का खिताब अपने नाम कर लिया। फाइनल मैच में शेष भारत ने मध्य प्रदेश को दो सौ अड़तीस रनों से हराया। जीत के लिए मिले चार सौ सैंतीस रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए मध्य प्रदेश की पूरी टीम चौ अट्ठावन पॉइंट फोर ओवर में एक सौ अट्ठानवे रनों पर ही सिमट गई दोस्तों, यानी कि शेष भारत विजयी रहा और मध्य प्रदेश की टीम नंबर टू स्थान पर रही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नौसेना कमांडरों के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन किस विमानवाहक पोत पर किया जा रहा दोस्तों है? तो I N S Vikrant, जो कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर है। I N S Vikrant, option number D यहाँ पे राइट आंसर है साथियों। नौसेना कमांडरों के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन भारत के पहले स्वदेशी विमानवाहक पोत I N S Vikrant पर किया जा रहा है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत ने किस देश के साथ अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है दोस्तों? तो किसके साथ किया है? भारत और मैक्सिको, जो कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे साथियों राइट आंसर है। किसके साथ? मैक्सिको के साथ। क्लियर है साथियों? तो भारत और मैक्सिको ने नई दिल्ली में अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। इसमें विशेष रूप से aerospace, electronics, ocean science, biotech और हेल्थ केयर सहित कई प्रमुख प्रौद्योगिकी क्षेत्र भी शामिल हैं। नेक्स्ट है question number eight, Pramerica life insurance limited ने हाल ही में किसे अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है दोस्तों? तो पंकज गुप्ता को, जो कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है, पंकज गुप्ता को नियुक्त किया गया है। तो Pramerica life insurance limited company ने पंकज गुप्ता को प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया, यानी कि सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। इस नियुक्त को बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण I R D A I द्वारा अनुमोदित किया गया है। पंकज ने कल्पना संपत का स्थान लिया। इससे पहले Pankaj Citi group, I C C I bank और टीसीएस में वरिष्ठ पदों पर भी कार्य कर चुके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, किस देश ने 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा खोली दोस्तों? यानी कि महिलाएं सेना में शामिल हो सकती हैं, तो किस देश ने 25 वर्षों में पहली बार ये सेवाएं खोली हैं? तो कोलंबिया ने, जो कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। यानी कि कोलंबिया ने महिलाओं के लिए अब क्या किया है कि सेना में आने के लिए दरवाज़ा खोल दिया। महिलाएं कोलंबिया में अब सेना में आ सकती हैं दोस्तों। क्लियर है? तो कोलंबिया ने 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं के लिए सैन्य सेवा खोली। फरवरी के महीना में कोलंबिया में बारह सौ छियानवे महिलाओं को जत्थे को भर्ती किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है साथियों, डॉक्टर मणिक साहा ने 2023 में किस भारतीय राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो डॉक्टर मणिक साहा ने त्रिपुरा राज्य की शपथ, राज्य के सीएम के रूप में शपथ ली। Tripura option number A right answer है। डॉक्टर मणिक साहा ने दूसरे कार्यकाल के लिए त्रिपुरा राज्य मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। विधानसभा चुनाव में भाजपा ने बत्तीस सीटें जीती, जबकि उसकी सहयोगी आईपीएफटी को एक सीट मिली है और त्रिपुरा में डॉक्टर मणिक साहा ने शपथ ली है मुख्यमंत्री के रूप में। तो ये थे दोस्तों प्यारे साथियों करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 13 March के, जो आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको करंट अफेयर का महत्व पता होगा। तो अब देखेंगे आप लोगों के लिए प्रश्न है कि मिमिसिया साइलोनिका दुर्लभ कीट प्रजाति भारत में किस राज्य में देखी गई दोस्तों? ठीक है, तो मिम्यूसीमिया साइलोनिका दुर्लभ की कीट प्रजाति भारत में पहली बार किस राज्य में देखी गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Kerala, B Tamil Nadu, C Karnataka, D Orissa. तो आप सभी लोग इसका आंसर साथियों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डे के करंट अफेयर के क्लास के साथ। आप सभी लोगों का वीडियो देखने।